Vinesh Phogat के सिल्वर मेडल वाले केस से रिलेटेड कुछ बड़े अपडेट्स आए हैं। जी हाँ गाइस, पिछले कुछ दिनों से मैंने आप लोगों को लगातार अपडेट्स दिया है vinesh phogat के बारे में। अगर आप लोगों को पूरा डिटेल्स में जाना है तो आप लोग पिछले कुछ वीडियोस चेकआउट कर सकते हो। एंड यस, जो अपडेटेड है उनको मालूम होगा कि कल verdict on Vinesh Phogat Olympic silver medal आ जाना चाहिए था, बट ये अभी भी नहीं आया। सीएस ने ये स्टेटमेंट दिया था कि अगस्त थर्टीन को नाइन थर्टी पीएम तक ये रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन कल फिर से नहीं आया और इसे फिर से एक्सटेंड कर दिया गया। And according to the reports बताया जा रहा है कि सीएस बोले हैं कि अब इसका रिजल्ट सीधे सिक्सटीन अगस्त को आने वाला है। भाई जिस दिन भी फाइनल होता है कि अब आ जाएगा अब आ जाएगा, उस दिन फिर से एक्सटेंड कर दिया जाता है। इतना ज्यादा डिस्कशन चल रहा है सिल्वर मेडल को लेकर और vinesh phogat को लेकर कि vinesh phogat बन गई the most search athlete world wide on Google search last week. भाई अगर इनको सिल्वर मेडल मिल जाता है तो she might become the most search athletes for the whole month. Talking about Vinesh Phogat, तो पीआर श्रीजेश जो कि इंडियन हॉकी टीम के गोलकीपर हैं, उन्होंने भी vinesh phogat से रिलेटेड ये चीज रिवील करके बताया, हमारा ब्रॉन्ज मेडल वाले मैच के दिन मैं vinesh phogat से मिला था एंड उन्होंने मुझसे बोला भाई गुड लक प्ले वेल। मुझे ऐसा फील हुआ कि वो अपने पेन को छिपा रही थी with that smile, she is a real fighter. And आप लोगों को याद होगा मैंने इस वीडियो में बताया था कि लॉस एंजलिस 2028 ओलंपिक्स में cricket को वापस लाया जा रहा है एंड वो भी 128 साल के बाद, बट उसके साथ और पांच न्यू sports ऐड किए जा रहे हैं which is baseball, softball, squash, flag football and lacrosse. And guys शायद आप लोगों को पता होगा जो दो ब्रॉन्ज मेडल जीती है हमारे लिए इस बार manu bhaker, उनका और सिल्वर मेडलिस्ट neeraj Chopra का कुछ रूमर्स फैल रहा था कि वो दोनों डेट कर रहे हैं, उनकी शादी हो सकती है। रिसेंटली उनका एक वीडियो बाहर आया था तो उसमें भी यही कमेंट्स आ रहे थे कि ये दोनों ऐसे बात कर रहे हैं जैसे अरेंज मैरिज कराई जा रही हो and many things like these. And neeraj Chopra का manu bhaker की मदर के साथ भी एक वीडियो वायरल जा रहा था, तो इन सब चीजों को लेकर काफी रूमर स्प्रेड किए जा रहे थे। बट manu bhaker के फादर रिसेंट के एक इंटरव्यू में ये क्लियर कर दिया कि ऐसा कुछ बिल्कुल भी नहीं है, Manu is still too young and उनकी फैमिली उनकी शादी के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं at this point of time. और मनु की मदर नीरज को अपने बेटे जैसा मानती है, तो और किसी तरह का बात ना फैलाया जाए।